नमस्कार। Skin allergy का जो प्रॉब्लम रहता है उसमें सबसे जो कॉमन क्वेश्चन रहता है वो यही रहता है कि हमें खाने पीने में क्या ध्यान रखना चाहिए। इसको लेकर बहुत सारा कन्फ्यूजन है। कोई बोलता है ये खाना चाहिए, कोई बोलता है ये खाना है, ये नहीं खाना है। तो पेशेंट जो होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है। कई बार जो पेशेंट होते हैं वो गूगल पर उसमें सर्च करते हैं, लेकिन उसमें जो इन्फॉर्मेशन रहती है वो वेस्टर्न कंट्री के रिलेटेड होती है। सो आज के वीडियो में मैं अपने इंडियन कल्चर के राउंड में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, कॉमन जो फूड रहते हैं जिससे Skin allergy होती है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अभी आप पूछेंगे कि डॉक्टर आपको कैसे पता चला कि ये कॉमन फूड है, तो मेरे तेरह साल के जो स्किन की जो प्रैक्टिस है उसके एक्सपीरियंस में मैंने देखा है कि जो भी ब्लड टेस्ट कराते हैं, जो Skin allergy का टेस्ट कराते हैं, उसमें क्या क्या खाने पीने की एलर्जी होती है। तो वो जो सारे पेशेंट के जो डेटा है वो कलेक्ट करके मैंने एक थोड़ा लिस्ट बनाया है कि इसमें कौन कौन से common food होते हैं जिससे Skin allergy होती है। मैं doctor Gaurav Patel, consultant dermatologist at Aastha skin and laser clinic Ahmedabad, ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड इंफॉर्मेटिव और एजुकेटिव वीडियो बनाता हूँ। ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे एक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये जो भी फूड के जो मैं नाम बता, उससे पहले मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि ये जो भी फूड जो है वो कॉमन रहते हैं, इसमें ऐसा ज़रूर नहीं है कि इसमें जो भी फूड है वो सारे फूड की एलर्जी आपको और सारे बंद करने रहते हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपको ऐसे टिप्स बताऊंगा कि जिसको आपको ध्यान में रखना है ताकि आपको जो है वो बहुत सारा कन्फ्यूजन नहीं हो। तो सबसे पहली जो कॉमन चीज़ होती है उससे एलर्जी होती है वो मिल्क रहता है। जी हाँ, दूध और दूध की जो आइटम्स होती है उसकी जो एलर्जी है वो बहुत ही कॉमन है। जब भी हम बताते हैं कि दूध कम लेना है तो सबसे पहले जो कॉमन क्वेश्चन आता है कि डॉक्टर हम तो जब से बर्थ लिए तब से दूध पी रहे हैं तो अभी क्यों एलर्जी हुई? सो जो पहले नॉर्मल था बॉडी के लिए अब वो एलर्जिक हो गया है, उसकी वजह से ही एलर्जी हुई है। एक बात ध्यान रखिए कि लाइफ में जो है वो हर एक चीज़ पहली बार होती है, there is always first time. So पहले जो आपके लिए नॉर्मल था अभी एलर्जिक है। सो आपको जो मिल्क रिलेटेड प्रोडक्ट और मिल्क जो है बहुत ही ज़्यादा उसमें कंज्यूम नहीं करना है, उसके हो सके इतना अवॉइड करना है। दूसरा जो common food रहता है वो खट्टी आइटम रहती है। खट्टी आइटम्स में नींबू है, अचार है, इमली है, खटाई है, ये सब चीज़ जो होती है वो आपको अवॉइड करना है। कई पेशेंट ने कंप्लेन किया है कि ऐसे नॉर्मल रहता है और जैसे ही ये खट्टी आइटम ले लेते हैं जो एलर्जी है वो ऑल ऑफ सडन बहुत बढ़ जाती है। खट्टी आइटम्स जो होती है वो हमारे इंडियन फूड कल्चर में बहुत कॉमन रहता है, तो उसको आपको हो सके इतना अवॉइड करना है। तीसरी जो फूड आइटम्स है जिससे Skin allergy कॉमनली होती है वो जो खमीर वाली आइटम्स होती है, फर्मेंटेड आथे वाली आइटम्स होती है, ईस्ट वाली जो आइटम्स है, जैसे कि साउथ इंडियन फूड में इडली है, डोसा है, ढोकला है, ये सब चीज़ जो होती है इससे आपको एलर्जी होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं।
ईस्ट जो होता है वो जो ठंडा खुराक होता है बहुत लंबे टाइम तक वो अगर पड़ा रहता है, मीन्स सुबह का बनाया और शाम को या नेक्स्ट डे आप लेते हो तो उसमें भी होने के चांसेस रहते हैं, तो ऐसे फूड भी आपको अवॉइड करना है। इसके बाद जो ब्रिंजल्स और जो टमाटर रहते हैं जिसमें दाने बीज वाली जो आइटम्स होती है उससे भी एलर्जी जो होती है वो काफ़ी सारी कॉमन पाई गई है। दूसरी एक कॉमन फूड आइटम्स है वो जब ज़्यादातर हम इग्नोर करते हैं वो होता है ग्राउंड नट, मूँगफली। मूँगफली का आप डायरेक्ट अगर लेते हो, खाने पीने में इस्तेमाल करते हो, या जो ग्राउंड नट ऑयल होता है, जो मूंगफली का तेल आप यूज़ करते हो, तो भी आपको एलर्जी जो होती है वो बढ़ने के चांसेस रहते हो। तो अगर ऐसा आप यूज़ करते हो तो आप जो ऑयल है उसको चेंज कर सकते हो। कई पेशेंट को वीट की एलर्जी होती है, जो गेहूं की एलर्जी होती है, तो उसमें जो रोटी और उसमें उनको दिक्कत रहती है, तो ऐसे आप बाजरा या मकाई भी इस्तेमाल कर सकते हो ऑप्शनल। जो नॉन वेजिटेरियन फूड्स जो रहते हैं उसमें फ़िश और एग की जो एलर्जी है वो बहुत ही कॉमन है। ये जो फूड आइटम्स मैंने बताई इससे एलर्जी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। तो जब भी आपको एलर्जी होती है तो हो सके इतनी ये जो आइटम्स है आपको अवॉइड करना है। अब दूसरा एक क्वेश्चन रहता है कि ये सब हम अवॉइड करें तो उसमें हम खाएँ क्या? इसके अलावा बहुत सारी आइटम्स होती है वो आप खा सकते हो, इतनी जो आइटम्स है वो ही अवॉइड करना है। बाकी ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, इसके अलावा जो भी फूड आइटम है वो आप आराम से ले सकते हो। देखो एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो भी फूड आइटम बताई ये कॉमन स्किन एलर्जन है। ऐसा ज़रूर नहीं है कि इसमें हर एक चीज़ जो है उससे आपको एलर्जी हो। जब भी skin allergy होती है तो शुरुआत के सात दिन में आपको ये सब फूड आइटम्स है वो बंद कर देनी है और धीरे धीरे क्या करना है, इसमें से एक एक जो फूड आइटम्स है वो आपको खाने की चालू करनी है। जब भी आप फूड आइटम्स ये लेते हो और आपको लगता है कि एलर्जी बढ़ जाती है, उसका मतलब कि इससे आपको एलर्जी है और वो आइटम्स आपको चार से छः महीने के लिए बंद ही रखनी है। ज़्यादातर जो पेशेंट होते हैं उनको सिर्फ food allergy नहीं होती है, उसके साथ भी कई सारी एलर्जी होती है, जैसे कुछ पहनने से, कांटेक्ट में से कुछ इनहेल होता है तो भी एलर्जी हो जाती है। सो, आपने नोटिस किया होगा कि अगर आप उपवास करते हो, आप कुछ भी नहीं खाते हो तो भी skin allergy हो जाती है। सो, आपको कुछ भी एक चीज़ को बहुत ही सारा ढूंढने की जो है वो बहुत कोशिश नहीं करना है, और अगर कोई चीज़ आपको नहीं मिलती है तो उसमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है कि मुझे तो पता ही नहीं चल रहा है इसमें skin allergy मुझे कौन सी हो रखी है। ज़्यादातर जो पेशेंट होते हैं उनको पता नहीं चलता है, अप टू सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो पेशेंट होते हैं उनमें कौन सी एलर्जी है स्पेसिफिक वो हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। फूड के अलावा जो दूसरा कॉमन फैक्टर्स जो होता है कि जिससे बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है वो होता है इनहेलेंट। हाउस डस्ट जो होता है वो सबसे मोस्ट कॉमन एलर्जन है, जो घर में हमारी जो माइक्रो लेवल्स पे जो धूल होती है, जब भी घर में आप सफाई करते हैं, जैसे सोफ़ा है, गादी है, वो जो सब साफ़ कर रहे होते हैं, तब उसमें जो धूल मिट्टी जो होती है वो बहुत ही बारीक होती है, लेकिन उसकी जो एलर्जी है वो सबसे कॉमन होती है और सबसे ज़्यादा होती है।
तो अगर ऐसा कुछ भी काम आपका घर में चल रहा हो या जो कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको मास्क पहनना है या नोज़ को आपको कवर करना है। ये वीडियो में जो भी मैंने बताया है वो मेरा व्यू है, वो मेरे एक्सपीरियंस से अनुसार मैंने बताया है। और ये जो चीज़ है वो डेफिनेटली उससे एलर्जी होने के चांसेस ज़्यादा ही रहते हैं। लेकिन हर एक डॉक्टर का जो है वो व्यू जो होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। तो हर एक डॉक्टर की जो एडवाइस जो आपको मिलेगी उसमें थोड़ा सा प्लस माइनस रहेगा, लेकिन कई सारी जो चीज़ें होती है वो कॉमन ही रहेगी। जो क्रॉनिक urticaria के पेशेंट होते हैं, जो skin allergy बहुत लंबे टाइम तक चलती है ऐसे पेशेंट में, उसमें देखा है मैंने कई पेशेंट जो होते हैं वो दो साल तीन तीन साल तक बहुत सारी चीज़ जो होती है उसको बंद ही करे रखते हैं। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपको लगता है कि ये खाने पीने से आपको एलर्जी बढ़ जाती है और आपको बहुत ही ज़्यादा एलर्जी हो जाती है तो ही आपको बंद करना है। अदरवाइज़ सारे चीज़ जो है वो बंद करने से उल्टा क्या होगा कि बॉडी में जो विटामिन्स, मिनरल्स, जो न्यूट्रिशन मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, तो आपकी बॉडी जो है वो स्ट्रांग नहीं होगी। ये बॉडी आपकी स्ट्रांग नहीं होगी तो जो एलर्जी को ठीक करने का जो बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम है वो इतना पावरफुली लड़ नहीं सकेंगी। सो आपको बहुत ही लंबे टाइम तक बहुत सारी चीज़ जो है वो बंद नहीं करनी है। इनिशियल स्टेज में आप थोड़ा जो है परहेज़ रखते हो ठीक है, लेकिन जब बहुत लंबे टाइम तक एलर्जी होती है तो आपको धीरे धीरे एक एक चीज़ जो है वो ट्राई करके उसको आइडेंटिफाई करते रहना है। अगर इसके अलावा भी आपको कोई क्वेरी और क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसके अलावा भी skin allergy के बारे में काफ़ी सारे वीडियो मैंने बनाए हैं, तो जो ये प्लेलिस्ट जो है skin allergy का, उसमें वो सारे वीडियोस जो है वो अपलोड किए हुए हैं, तो वो जाके भी आप उसमें आप देख सकते हो। Skin allergy जो है ये परेशान करने वाली प्रॉब्लम है और जिनको skin allergy होती है उनको ही पता चलता है कि इसमें कितनी परेशानी होती है। सो आपको इसमें बहुत ही ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, स्ट्रेस नहीं लेना है। खाना पीना जो है वो जैसे बताया मैंने उसमें थोड़ा ध्यान रखना है। नींद जो है वो आपको छः से सात घंटे की लेनी है। सबसे इम्पोर्टेंट वाटर इंटेक आपको जो है वो आठ से दस ग्लास तो दिन में कम से कम पीना ही है। जितना ज़्यादा आप पानी पियेंगे उतना एलर्जी जो है वो जल्दी ठीक होने के चांसेस रहेंगे। आपको आपका जो एटीट्यूड है वो पॉजिटिव रखना है। आप योगा मेडिटेशन करके भी आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम जो है उसको बूस्टअप कर सकते हो। सो ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.